कल दो लोग जो एडमिट होने वाल हैं, उन में से एक मरेगा अरे वो संजे और बिल्लू हैं कल दुनिया के लिए बिल्लू मर जाएगा चल्दी, चल्दू चल्दो, चल्दो चल्दी चल्दी वाट्स नेक्स ये क्या है जनब हम आपसे सवाल कर रहे हैं और आप बैठ के पुछ पुछ कर रहे हों उस फैक्ट्री के वज़े से गाउवालो की जिन्दगी बर्बाद हो गया आपको शरम नहीं आती शरम कब का बेच खाया हाँ चाप देता हूँ अबे ओए मुझे बर्बाद करेगा क्या मेरे बाप मेरी बात माले उस कलम को अपनी जेब में डाले अच्छा मुझे गरीब को जूस पिलाना है मैं चलता हूँ अच्छा मुझे जाना है सवाल बाकिए बैठिए जो नहीं जाना है मंत्री जी को सब पता है एक मंत्री होने के नाते आप उस फैक्टरी पर क्या कारवाई करेंगे मौतरमा इस देश में कानून भी है हमें उसके हिसाब से चलना होगा आप जाए खबर मिल जाएग उसके परिवार को कितना हर्जाना मिलेगा मरने वाले को सरकार की तरफ से यह कोई पांच लाक रुपे और फैक्टरी की तरफ से दस लाक रुपे आपके इस रियक्शन से राका और आपकी पार्टी के बीच जो रिष्टा है कही उस पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा हमारे लिए अवाम से बढ़कर कुछ नहीं जनाब अब आपकी सरकार का अगला कदम क्या होगा हतततत पपो प्राका हमारी फैक्टरी पर इंक्वारी कमिशन बैट गई है अगर उन लोगों को कुछ गलत मिला तो हमारी फैक्टरी सील कर देंगे हलो मुन्ना मुशी तो बहुत हुई होगी कभी सांप सेड़ी का खेल खेला है उपर चड़ते चड़ते बहुत से सांप मिलते हैं जिनके काटने से आदमी मू के बल गिरता है और इस खेल में भी तुझे मिलने वाले हर सांप का नाम होगा मुन्ना तरी फैक्टरी के बंद होने से सिर्फ मैं अकेला खुश नहीं हूँ जरा ये आवाज सुन जरा ये आवाज सुन जरा ये सब जो भी हो रहा है सबको पता है मुन्ना कर रहा है वो हमारे लिए खत्रा बन चुका है जैसे भी है उसे खत्म करना पड़ेगा जिन्दगी जीना कितना मुश्किल है ये तू अब समझेगा उसे मरना होगा और इससे पहले कि वो हमारे लिए मौत का सबा बन जाए उसे हम खत्म करेंगे रंगा इस शहर का चप्पा चप्पा चान मारो मुन्ना मुझे जिन्दा चाहिए यहां राका की तबाही शुरू हो गई और उसे तबाह करने वाले का नाम है मुन्ना बुला ले उसे अरे यहां क्यों लाया यार पार्क में जगह नहीं थे क्या अरे जब सारी तितलिया यहां है तो पार्क में जाके कौन से फूल तोड़ने है एक भी कच्ची कली नहीं आती वा उपर से वो वाच्मन का कुता हर्दा मुझे काटने के लिए दोड़ता है और एक बार उसने मुझे काट लिया ना तो इंजेक्शन ले लेकर मेरी जिंदी की बरबाद हो जाएगी इसलिए रेस्टरांट सबसे सेव जगा है है ना मुना हाई कैसे हो तुम लोग अरे नैना तुम और यहां पर क्या बात है मौटा कोइंसिदेंट दिन में चांद तारे दिख गए तो यह सब को देर से क्यों लेकर आए हो तो यह सब तेरी चाल है अच्छली क्या है कल रात को फोन आया था लेकिन मैं तुम्हें बता नहीं भूल गया चलो कल्टी मारूना अरे मुन्ना वो चापड सर ने बुलाया था आता हो भी हां अरे मुझे याद है चंपा चाची सो कुछ काम था बिलू वो कौनर टेबल पर एक बहुत ही खुबसूरत लड़की बैठी है तुम्हारे रहते हुए मैं दूसरी लड़की की तरफ क्यू देखो क्यूंकि तुम कबाब में हटी बन रहे हैं चलो सबको भगा दिया अब बोलो क्या बाते मुन्ना मेरे दिल में ना तुम्हारे तुम अब तक जिस मुन्ना को जानती थी मैं अब वो मुन्ना नहीं रहा कल को मेरे साथ क्या होगा मुझे नहीं पता अच्छा या बुरा कोई गैरंटी नहीं इसलिए राका और मेरी दुश्मनी के बीच तुम ना आओ तो ही अच्छा है पर मुन्ना लब यू प्लीज नै तुमने जो कहा दुबारा कहूं मुझे याद नहीं मुझे याद है तुम्हारे और राका के बीच मैं ना आओ तो ही अच्छा होगा यही कहा था ना अब देखो यह राका है तुम्हारे और राका के बीच मैं नहीं आओ ऐसा तुम चाहते हो और अगर हम राका को ही बीच से हटा दे तो तो तुम मुझे पसंद करो गया ना मैंने ऐसा कभी नहीं कहा था मतलब तो यही था ना मुना मैं जानती हो तुम भी मुझे चाहते हो माया आज तक राका के दिल में सिर्फ माया नाम की दह्शत थी लेकिन जब से तू आया है माया की दह्शत थोड़ी कम हो गई अगर हम मिल जाएं तो राका नाम का काटा हमेशा के लिए निकल जाएगा और फिर इस पूरे शहर पर हमारी हुकूमत होगी दोनों मिल कर राज करेंगे अब फैसला तेरे हाथ में है जरूरत मुझे है या तुझे तुम जैसे लोग बिना मतलब के किसी से भी हाथ नहीं मिलाते आज मुझसे काम है तो तुमने मुझे बुलवा लिया राका को मारने के लिए मैं केलाई काफी हूँ मुझे किसी की भी जरूरत नहीं राका उतना कमजोर नहीं चितना तु समझता है राका कितना कमजोर है कितना ताकतवर है मैं अच्छी तरह जानता हूँ बेतर होगा कि तु अपनी फिक्र कर मुझसे मिलने तुम इतनी दूर तक आए उसके लिए तैंक्स और यहां से तुम्हें खाली हाथ भेज रहा हूँ सॉरी अब वो मुन्ना हमारे हर धंदे में अपनी टांगडा आरा है राका रंगा ऐसी अफ़ा है कि मेरे ही गैंग में कोई ख़दार है और वो गदार सब कुछ मुन्ना को बता रहा है लेकिन उसके बारे में हमें कुछ नहीं पता कहीं वो गदार तू तो नहीं रंगा मैंने तेरे ही हाथों तेरे भाई को मरवाया उस बात का मलाल है सही कहा न मेरे जो भी दोस्त है मुन्ना उनसे नहीं मिलता पर जो भी मेरे दुश्मन है वो उनसे जरूर मिलता है शिवा मुन्ना आएगा आते ही उसकी दज्या उड़ा दो मुन्ना, राका को हराने के लिए हमें उसकी कमजोरी ढूननी होगी उसकी रग-रग से वाकिफ होना पड़ेगा से वाँ बोल राका ने तुझे मारने के लिए हमें बेजा है ठीक बेल के नीचे गन है जल्दे निकाल रुक जाओ गन्स नीचे करो गन्स नीचे करो जल्दे अकलबंद है चल मेरे साथ हाथ में आया खुला शिकार छोड़ दिया मुन्ना है वो मुन्ना हमारा बंदो बस सही था राका पर पता नहीं अचानक उसके हाथ में बंदू कहां से आ गई रंगा कहा है या वो अब ही तक अपने अतीच से बाहर नहीं आया बहुत गलत किया रंगा पहली बार राका की आँखों में दैशत देखी है मैंने मुन्ना उसने मेरे ही हाथ हो से मेरे भाई को मरवाया इसलिए मैंने तेरे और राका के बीच में क्या लेना देना है मुझे नहीं सुनना तू राका को जानता है मेरे लिए इतना काफी है सलाम आलेकुम भाई यह देख जर्मन मेड एकदम रापचिक माल है इन खिलोनों से राका को मारना ना मुम्किन है दोस्ती का हाथ बढ़ा ले फायदे में रहेगा जरा एक मिठेर ना देखो भाई मैंने तुमसे इतनी दोस्ती भी नहीं की है कि मैं बेवज़े तुमसे हाथ मिला ले लाका का हर एक दुश्मन मेरा दोस्त है मुन्ना तुम कितनी भी कोशिश कर लो फैक्टरी बंद नहीं होगी इंक्वियारी कमिशन के रिपोर्ट देने के बाद भी मिनिस्टर वर्मा ने साइन नहीं किया राका की ताकतों में सबसे बड़ी ताकत है उसकी सियासी पहुँच उसे खत्म करना है वर्मा से अपॉइंटमेंट फिक्स करो वर्मा राका का आदमी है वो हमें अपॉइंटमेंट नहीं देख